नमस्कार, हम सभी पर महाराज जी का आशीर्वाद और बजरंगबली जी की कृपा सदैव बनी रहे। hanuman जी ऐसे परम दयालु देवता हैं जिनकी आराधना भक्त करता रहे तो उसके जीवन में सुमति आती है, और जब सुमति आती है तो वो अच्छे आचरण करता है। और वाल्मीकि जी ने तो सदाचरण को ही धर्म का पर्याय बताया है। हनुमत कृपा होती है तभी व्यक्ति धार्मिक आचरण में उतरता है, और जब तक hanuman जी की कृपा नहीं होती तो व्यक्ति को ये पता भी नहीं होता कि उसके लिए क्या करणीय है, क्या अकरणीय है, क्या उसे करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, और व्यक्ति इसी दुविधा में झूलता रहता है। संतों का तो मत है कि हनुमत कृपा से व्यक्ति को उसका ध्येय मिल जाता है, उसका प्राप्य मिल जाता है। इस धरा पर किस खातिर उसका आगमन हुआ है ये उसे पता चल जाता है, और उसके बाद उसके जीवन की राह आसान हो जाती है। hanuman जी को प्रसन्न करना भी बड़ा ही सरल है। राम नाम से प्रसन्न हो जाते हैं श्री hanuman जी। प्रभु चरित्र सुनबे को रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। प्रभु का चरित्र, प्रभु श्री राम का चरित्र hanuman जी को सुनाया जाए तो hanuman जी अति प्रसन्न हो जाते हैं और भक्त को सब कुछ दे डालते हैं, क्योंकि हनुमत कृपा जब होती है तभी व्यक्ति को सुमति मिलती है और उसके जरिए वो अच्छे कार्य करता है। इसलिए hanuman जी के शरण में जाने के बाद सभी सुखों की प्राप्ति हो जाती है। प्रभु श्री राम को प्रसन्न करने के लिए नाम जप से बड़ा कुछ भी नहीं है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी लिखा है कि भाव कुभाव अनख आलसहूँ, नाम जपत मंगल दिस दसहूँ। भाव से जपो या कुभाव से जपो, प्रेम से जपो या बैर से, तिरस्कार से, आलस्य से, जैसे भी हो, प्रभु श्री राम का नाम आप जपेंगे तो दसों दिशाओं में आपके लिए मंगल कारक होगा। और जितने ही ज़्यादा राम नाम का जाप किया जाएगा उतनी ही ज़्यादा hanuman जी की प्रसन्नता हमें प्राप्त होगी। संतों का ये भी मत है कि नाम जप से ज़्यादा अगर राम जी का नाम लेखन किया जाए तो बहुत जल्दी जो मनोरथ होते हैं हमारे वो पूरे होते हैं और आध्यात्मिक मार्ग भी हमारा प्रशस्त होता है। प्रभु श्री राम की कृपा हमें प्राप्त होती है। आनंद ramayan में तो कहा गया है कि दस गुना ज़्यादा इसका फल प्राप्त होता है कि अगर हम नाम जप तो करें ही, लेकिन अगर हम नाम लेखन करते हैं, प्रभु श्री राम जी का नाम अगर हम लिखते हैं, क्योंकि उस वक्त हम मन वचन कर्म से एक जगह स्थिर हो जाते हैं। हमारा जो चित्त है, ध्यान है, जब हम लेखन करते हैं तो उसकी स्थिरता आ जाती है और ध्यान हमारा केंद्रित होता है और उसके उससे विशेष फलों की प्राप्ति होती है।
नामदेव जी संत हुए हैं भारत में और उनका ये प्रत्यक्ष अनुभव भी रहा है कि कठिन से कठिन कार्य भी अगर व्यक्ति के जीवन में है, दुष्कर कार्य अगर वो भी है, तो व्यक्ति अगर लगातार नब्बे दिनों तक कम से कम एक सौ आठ राम नाम का भी लेखन करता रहे प्रतिदिन नब्बे दिनों तक, तो सभी दुष्कर कार्य उसके पूरे हो जाते हैं। अगर नाम लेखन ग्यारह दिन, इक्कीस दिन, इकतालीस दिन भी किया जाए तब भी भक्तों के मनोरथ सिद्ध हो जाते हैं। ऐसे कई संतों का अनुभव भी है, प्रत्यक्ष अनुभव है। बहुत सारे लोगों ने लिख करके भी भेजा है कि वो नाम लेखन करते हैं और नाम लेखन करने से उनके जीवन में कई चमत्कार घटित हुए हैं, क्योंकि प्रभु श्री राम जी की जो नाम महिमा है वो अद्भुत है। आगे हम बात करेंगे कि आखिर इस नाम लेखन को किस प्रकार से किया जाए, इसकी क्या विधि होगी। लेकिन वाल्मीकि जी ने अरण्यकांड में राम जी के बारे में लिखा है कि रामो विग्रहवाम धर्मः, जो राम है वो धर्म के साक्षात विग्रह हैं। विग्रहवाम धर्मः ऐसा कहा है वाल्मीकि जी ने, यानी मूर्ति नहीं विग्रह है। मूर्ति तो निष्प्राण होती है, उसमें प्राण प्रतिष्ठा जब हो जाती है तो वो विग्रह बन जाता है। तो धर्म के पर्याय हैं प्रभु श्री राम जी। जो भी प्रभु श्री राम जी कहते हैं, जो वो करते हैं, वो साक्षात धर्म है। नारद जी से वाल्मीकि जी ने पूछा था कि चरित्रेण च को युक्ता सर्वभूतेषु को हिता, यानी सृष्टि में ऐसा कौन है जो चरित्र से युक्त है और जो सभी प्राणियों को प्रिय है और जो देखने में भी सुंदर है। तो इसका उत्तर नारद जी ने दिया था और कहा था कि ऐसे तो प्रभु श्री राम ही हैं जो चरित्र में सबसे ऊपर हैं, मर्यादा पुरुषोत्तम है और उनका नाम, उनका स्मरण अगर किया जाए तो भक्तों के सकल मनोरथ जो हैं वो सिद्ध हो जाते हैं, सभी सुखों की प्राप्ति होती है। इस तरह की बातें वाल्मीकि ramayan में लिखी गई हैं। महर्षि वाल्मीकि जी ने इसमें बड़ा ही ये अद्भुत महत्व बताया है राम नाम लेखन का। तो राम लेखन के लिए, राम नाम लेखन के लिए जब भी आप लिखना शुरू करें तो वो शुभ घड़ी मानी जाती है। लेकिन फिर भी अगर आप किसी मनोरथ सिद्धि के लिए ऐसा करना चाहते हैं तो जो भी hanuman जी के भक्त हैं वो मंगलवार से लिखना शुरू करें तो ज़्यादा अच्छा है। और शुक्ल पक्ष के मंगलवार से अगर आप नब्बे दिनों तक एक अनुष्ठान के तौर पर नाम लेखन करना चाहते हैं तो नब्बे दिनों का एक अनुष्ठान आप शुरू कीजिए। शुक्ल पक्ष में स्नान आदि क्रिया से निवृत्त होने के बाद आप जहाँ पर राम दरबार आपने स्थापित किया है, hanuman जी जहाँ पर आपके विराजमान हैं, वहाँ पे एक दीपक जला लीजिए और दीपक जलाने के बाद अपनी बाईं तरफ एक पात्र में जल रख लीजिए। कुछ भोग वगैरह जो भी आप भोग लगाना चाहते हो, अर्पित करना चाहते हो वो करिए। और गणेश जी की सबसे पहले वंदना करने के बाद आप प्रभु श्री राम जी का कुछ देर सुमिरन कीजिए। फिर hanuman chalisa का पाठ कीजिए और प्रार्थना कीजिए, संकल्प लीजिए कि हम नब्बे दिनों तक या फिर इकतालीस दिनों तक ये नाम लेखन हम करने जा रहे हैं और प्रतिदिन कम से कम एक पृष्ठ या फिर एक सौ आठ राम नाम हम प्रतिदिन लिखेंगे।
लाल कलम से। वैसे तो देखिए आजकल बहुत सारी इस तरह की कॉपी आ गई है जिसमें वो स्पेस दिया होता है, आप उसी में राम नाम लिख सकते हैं। अन्यथा अगर आपके पास वो है तो ठीक, वरना आप सफ़ेद कागज़ पर जहाँ कोई लकीर नहीं खींची गई हो, कोई कोष्ठक ना तैयार किया गया हो, उसमें भी आप नाम लेखन कर सकते हैं लाल रंग की कलम से। यह अति उत्तम है। तो इस तरह से नाम लेखन शुरू किया जा सकता है और जो भी निर्धारित समय है अनुष्ठान आपने लिया है उस समय कीजिए। और किसी कारण से अगर भूलवश वो समय निकल गया, आपको ध्यान नहीं रहा, तो उसमें परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। सोने के पहले भी, रात्रि में जब आप शयन करने जाएं उसके पहले भी अगर ध्यान आ जाए कि आज हमने नाम लेखन नहीं किया, हम भूल गए, तो उस वक्त भी सोने से पहले आप नाम लिख लीजिए और नब्बे दिनों तक इसमें कोई व्यवधान मत आने दीजिए। या फिर जितने भी दिनों का आपने संकल्प ले लिया है, नब्बे दिन पर हम विशेष जोर इसलिए दे रहे हैं कि नब्बे दिनों के बारे में बहुत सारे संतों ने ये कहा है कि नब्बे दिन तक लगातार अगर कोई लिख करके देखे तो उसके सारे मनोरथ सिद्ध होते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसलिए नब्बे दिनों का अनुष्ठान आप लेकर के आप ऐसा करते हैं, प्रतिदिन का यही क्रम रखते हैं। और जिस पुस्तिका में, जिस कॉपी में हम नाम लेखन करते हैं तो वो बड़ा ही देखिए पूज्य हो जाता है। इसलिए इसको यहाँ वहाँ रखने की आवश्यकता नहीं है, इसको बिल्कुल संभाल कर रखें, पूजा स्थल पर ही रखें और इसको पवित्रता के साथ रखें, माथे चढ़ाएं तो निश्चित तौर पे राम जी की कृपा हमें प्राप्त होती है। और साथ में नब्बे दिनों का अनुष्ठान जो लोग भी लेते हैं, इसके बारे में संतों का ये भी मत है कि इन दिनों में आप तमाम तरह की जो सांसारिक बुराइयां हैं उससे खुद को दूर रखें, जिसको प्रभु श्री राम ने कहा भी है कि छल कपट से आप अपने आप को दूर रखें, निर्मल मन अपना रखें तो विशेष कृपा होती है। हालांकि बहुत सारे लोगों का ये प्रश्न होता है, काफ़ी लोग लिख करके भेजते हैं कि संसार में बड़ी मुश्किल स्थिति हो जाती है, संसार में हमें जीना भी है और राम तभी मिलेंगे कि निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। लेकिन संसार का काम चलेगा कैसे? इस पर रहीम जी ने बहुत पहले ही ये कहा है कि अब रहीम मुश्किल भयो टेरो दो काम, अब रहीम मुश्किल भयो टेरो दो काम, साचे से तो जग नहीं और झूठे मिले न राम। रहीम कहते हैं कि बड़ा मुश्किल हो गया है इस संसार में, सच बोलते हैं तो संसार का काम नहीं चलता, क्योंकि संसार में इतनी सारी चीज़ें हैं, इतना फरेब है, ऐसे ऐसे लोग हैं कि अगर हम सत्य की राह पर चलते हैं तो सांचे से तो जग नहीं, उसे संसार नहीं मिलता और झूठे मिले न राम। अगर हम झूठ बोलेंगे, अगर इस तरह की हम बुराइयों में लगे रहेंगे, इस तरह का छल कपट मन में रखेंगे तो राम नहीं मिलेंगे। इसलिए बड़ी मुश्किल स्थिति हो गई है, बड़ी दुविधा की स्थिति है, हम क्या करें? सच बोलेंगे तो संसार छूटता है, झूठ बोलेंगे तो राम छूट जाते हैं। तो इस तरह की दुविधा का जिक्र रहीम ने भी किया है। लेकिन रहीम ने आगे स्पष्ट कर दिया है कि सिर्फ सांसारिक लोगों के मन की पीड़ा, मन की व्यथा इसके जरिए बताई गई है। संतों का मत यह है कि एक बार आप निर्मल मन करके तो देखिए, जो सांसारिक चतुराई है उसको छोड़ के तो देखिए, उसके बाद आपके सारे कार्य स्वयं hanuman जी संभालना शुरू कर देते हैं। ये बेकार लोग डरते हैं, नाहक डरते हैं, डरने की कोई आवश्यकता ही नहीं है।
सत्य के मार्ग पर चलें, चारित्रिक दोष खुद के अंदर ना आने दें। ऐसा ना सोचें कि आप इन सांसारिक प्रपंच में खुद को नहीं डालेंगे तो आपका कार्य नहीं चलेगा, कार्य नहीं सधेंगे, आप ठगे जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। ऐसे भक्त का कार्य स्वयं प्रभु श्री राम जी, hanuman जी संभालना शुरू कर देते हैं। आप करके तो देखिए। इसलिए जो दुविधा है ये स्वाभाविक है। बहुत सारे लोग इस तरह की बात करते हैं, मंदिर से जब पूजा करके लौटते हैं, जब hanuman जी की आराधना कर चुके होते हैं, उसके बाद उनके मन में इस तरह की बातें आ जाती हैं कि hanuman जी पर सब छोड़ तो दिया, लेकिन अगर हमने कुछ नहीं किया, नहीं ध्यान दिया या फिर सतमार्ग पर हम चले तो फिर कैसे हमारा काम चलेगा। इस तरह की जो दुविधा मन में आती है, यही हमारे परेशानियों की जड़ बन जाती है और यही हमारे परेशानियों का कारण बन जाता है। तो इसको छोड़ करके बिल्कुल यह प्रभु श्री राम जी के सत्य वचन है कि जो भी व्यक्ति इन सब बुराइयों से खुद को अलग करके मुझे भजता है, मैं उसको प्राप्त हो जाता हूँ। और जब प्रभु श्री राम जी को आप प्राप्त हो जाएंगे, hanuman जी की कृपा जब आपको प्राप्त हो जाएगी, तो उस व्यक्ति के लिए दुष्कर कुछ भी नहीं रहेगा। उस व्यक्ति के लिए इस संसार में अप्राप्य कुछ भी नहीं रहता, सब कुछ प्राप्त हो जाता है। इसलिए इस तरह की जो परेशानी मन में जो शंका आती है, ये बेकार की है, नाहक ही है। hanuman जी तो परम दयालु हैं। एक बार सब ओर से अपना ध्यान हटा करके मुक्त हो जाइए, सब कुछ hanuman जी पर छोड़ दीजिए और फिर देखिए hanuman जी स्वयं सब संभालना शुरू कर देंगे। आखिर गोस्वामी जी जिन चौपाइयों की उन्होंने रचना की है hanuman chalisa में, उनके हृदय की आर्त पुकार है ये, और वो स्वयं सिद्ध चौपाइयां हैं। इसलिए इस पर इसी प्रकार से विश्वास करते हुए hanuman जी को आप भजिए। परम दयालु hanuman जी निश्चित ही कृपा करेंगे। मैं आशा करती हूँ कि आज की ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी, आपको पसंद आई होगी। आप अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। हम इस अंक को यहीं विराम देते हैं। मिलते हैं आपसे अगले अंक में। तब तक के लिए जय श्री राम, जय बाबा की।